राजधानी में आम आदमी पार्टी भाजपा के बीच सियासी जंग देखने को मिल रही है। इस बीच आज दिल्ली विधानसभा में सीएम arvindkejriwal विश्वास प्रस्ताव पेश करेंगे। इस दौरान हम सभी को आम आदमी पार्टी और भाजपा के बीच नोकझोंक देखने को मिल सकती है। इससे पहले भी शुक्रवार को विधानसभा में बैठक हुई थी। इस दौरान केजरीवाल ने ManishSisodia के आवास पर हुई छापेमारी मामले में दावा किया था कि CBI ने डिप्टी सीएम ManishSisodia के आवास पर 14 घंटे तक छापेमारी की, लेकिन उसे कुछ नहीं मिला। उन्होंने कहा कि CBI को ना तो नकदी मिली, ना ही कोई ज्वेलरी। CBI को छापेमारी के दौरान किसी जमीन या संपत्ति के कागज तक नहीं मिले और न ही कोई आपराधिक दस्तावेज मिला। उन्होंने दावा किया कि ये छापेमारी एकदम फर्जी थी। केजरीवाल ने आरोप लगाया कि 5500 करोड़ में खरीदे 277 विधायक, अगर प्रत्येक विधायक को 20 करोड़ रुपए दिए गए तो सभी विधायक 5500 करोड़ रुपए खरीदे गए होंगे। इसीलिए महंगाई बढ़ गई है, क्योंकि वो विधायकों को खरीदने के लिए आम आदमी के पैसे का उपयोग कर रहे हैं। इससे पहले 19 अगस्त को दिल्ली के उप मुख्यमंत्री ManishSisodia के आवास पर CBI ने छापेमारी की थी। ManishSisodia पर दिल्ली की आबकारी नीति में अनियमितता करने का भी आरोप लगाया गया था।